hello student welcome back to my channel let's start exercise 1.6 class 9th so class 9th 1.6 exercise so start with question number one question number one दे विच बचे फर्स्ट पार्ट है 64 raised to the power 1 over 2 इदा मदला 64 नो सी इस तरह ना डिवाइड करांगे multiply करांगे कि सद्धों टू टम से विच डिवाइड हो जबी इदा मदला 8 8 जा 64 दी पावर 1 over 2 नो सी ऐसा चलिख्या रहें देता ठीक है तो इदा मदला 8 दी पावर 2 पहले नहीं बार प्यासी 2 दे ना आल 2 कैंसल हो गया फाइनली सादे कुल 8 आंसर बात से गया clear हो गया तो फर्स्ट दा सेकेंड पार्ट दिखो उन्हाने बोला 32 raised to the power 1 over 5 इदा मदला 32 नो सी इस चरह ना डिवाइड करना कि वो 5 पार्ट दे विच डिवाइड हो जवे इदा मदला आपा डिवाइड करके देखते हैं 2 1 जा 2, 2 6 जा 12, 2 8 जा, 2 4 जा, 2 2 जा, देन 2 1 जा इदा मदला वसी 35 नो अगर 2 विच डिवाइड कर देया ता 5 टाइम्स डिवाइड हो जेगा इदा मदला 2 किन्नी टाइम्स आ रहे है 1, 2, 3, 4, 5 जा सी लिक्सा देया 2 रेस्ट दी पावर 5 दी पावर 1 ओवर 5 5 दे ना फाइड कैंसल आउट हो गया सो 2 साड़ा आंसर बाच गया अगर थानो एजी लाग रहे है ता खुद सॉल्व करके देखो तो डे तो सॉल्व हो भी रहा के नहीं हो रहा ठीक है इदा मदला हुन 125 नो इस साव न तोड़ना के ओ तिन पाव गांदे विच वंडिया जावे तो किस तरीके न तोड़ांगे 5 5 जा 25 25 एंटो 5 125 एदा मदला 5 असी किने पार्स दे विच तोड़ देता 3 ताइम ठीक है तो 3 दिन आल 3 कैंसल फाइनली 5 अंसर बाच गया दन तो साड़े 1st दे 3 पार्स सी जो सी सॉल्व कार देते सो नेक्स देखो second question second question दा first part देखो 9 raised to the power 3 divided by 2 एदा मतलब 9 नू किस तरीके न तोड़ना के 2 parts बांचाना हमेशा denominator चेक करना बचे ठीक है इदा मतलब असी कर सकने या 3 3 जा 9 उपर पावर किनने या 3 over 2 सो 3 नू किनने वारी तोड़े आसी 2 टाइमस बार किनना सी 3 over 2 सो 3 raised to the power 3 बाच गया सो असी लिख सकते हैं 3 multiply by 3 multiply by 3 क्यों क्यों नहीं 3 बारी क्या लिखनू 3 3 is a 9 9 3 is a 27 सो 27 is the final answer done सो second question देखो second part 2 raised to the power 3 over 2 over 5 सो 32 नू किनने पाटस देविच डिवाइड करना 5 देविच इदा मतलब असी लिख सा दिया 2 टू जा 4, 4 टू जा 8, 8 टू जा 16, 16 टू जा 32 सो उपर किनना है 2 divided by 5 एदा मतलब 2 नू किनने पाटस विच डिवाइड करना 5 देविच सो सी लिख सा दिया 2 raised to the power 5 the power 2 divided by 5 5 देना 5 cancel सो फाइनली 2 raised to power 2 बाच गया सो उनू किस तरीके ना रिख सा दिया 2 टू जा 4 सो आंसर आगया सादा 4 clear हो गया सो next question दिखो second दा third part this is important part 16 raised to the power 3 divided by 4 एदा मतलब 16 नू इससा आवना तोडना कि वो 4 पाटस दे विच डिवाइड हो जवे सो असी किस तरीके ना लिखांगे 2 टू जा 4, 4 टू जा 8, 8 टू जा 16 हो गया 4 पाटस दे विच डिवाइड सो असी किस तरीके ना लिखा 2 raised to the power 4 क्योंकि 4 बाली तुट गया 4 देना 4 cancel सो 2 दी पावर 3 आगया सो इनू किस तरीके ना लिखांगे 2 टू जा 4, 4 टू जा 8 सो जाड़ा 8 आंसर आजेगा डन नेक्स देखो सेकेंड दा फोर्थ पाट फोर्थ पाट दे अंदर किया 125 raised to the power माइनस 1 ओवर 3 पचे माइनस देखके कब राणा निया सिंपल जितना आपा पहला सम सॉल्व करके हटिया सेम तरीके ना हून सॉल्व करांगे 125 नो उसी तिन वारी तोड़ना सो तिन वारी तोड़ना है मतला 5 5 जा 25 25 इंटू 5 125 सो पावर ऐस सच लिखती ठीक है इदा मतला 5 दी पावर 3 बार किन ना 1 ओवर 3 3 दे ना 3 कैंसल सो सटा आगया 5 दी पावर माइनस 1 बचे माइनस 1 मतला असी नो डिवाइट च कारके लिखसा देया माइनस नो पॉजटिव च कनवर्ट करना ता आगया 1 ओवर 5 जे बचे पावर माइनस च हुन दिया उनो डिवाइट च लेके जानने आ ता जड़े थोड़ा अंसर आओ पॉजटिव चा जानना इदा मतला 1 ओवर 5 अंसर आजेगा सो दिस इस दा फाइनल अंसर दन सो तीसरा कोश्चन दिखो तीसरे दा फस्ट पाट उननने बोलिया 2 raised to the power 2 over 3 विचका dot लग्या है 2 the power 1 over 5 हुन मैंस दा एक रूहूला बच्चे when bases are same then powers are added bases मतलब 2, 2 a, b, सा थो, d powers मतलब जो उपर वालिया terms इतनिया ये power है when bases are same then powers are added power नो उसी की कार देता add so LCM लेलो 3, 5, 15 ठीका जो दो LCM लावाँगे ता 3 नो 15 ना डिवाइड किता 5 5, 2 is a 10 plus 5 नो 15 ना डिवाइड किता 3 3, 1 is a 3 so साथ देगो किना आजेगा 2 raised to the power 13 divided by 15 so this is the final answer clear हो गया so next question देखो third the second part second part किया 1 divided by 3 raised to the power 3 दा power 7 एदा मतला 1 दी पावर 7 divided by 3 raised to the power 3 दी पावर 7 so जदो 1 नो 7 टाइम मल्टिप्लाई करांगे we get 7 7, 3 is a 21 so 3 दी पावर आगे 21 बच्चे आठ टर्म जदो उसी उपपर लेके जावाँगे ता माइनस चाजेगी so माइनस 21 so this is the answer ठीक है अगर positive तक भी तुसी छाट देके आनने है बच्चे तामी थोड़ दे मार्क्स पूरे होनके बट बाए रूल की या नीचे वाली टम जदो उपपर लेके जावाँगे ता माइनस होजेगी so 3 दी पावर माइनस 21 so next देखो third part 11 दी पावर 1 ओवर 2 divided by 11 दी पावर 1 ओवर 4 बच्चे अगर multiply दे विच टर्म ताम basis जड़िया आड होके basis सेम रहे के जड़िया दिया पावर जाओ आड हो जान दिगा ठीक है अगर एगी टर्म दो डिवाइड दे विच दित्ती होई या डिवाइड विच की होएगा ठोड इटर्म माइनस हो जान दिया माइनस मत्लब 1 ओवर 2 माइनस 1 ओवर 4 सेंटर चे माइनस अंसर आजा माइनस असाइन आजान दा so LCM लित्ता 4 ओपर आगा 2 माइनस 1 so 11 2 चो 1 गए 1 डिवाइड बाइ 4 so this is the final answer so अज दा साथ लास्ट कोश्चन है वचे थर्ड कोश्चन फोर्थ पार्ट थर्ड दा फोर्थ पार्ट 7 दी पावर 1 ओवर 2 dot 8 दी पावर 1 ओवर 2 जदो पावर सें होन ता जड़े थे बेसी जाओ आपस्ट मुल्टिप्लाई हो जांदे हैं ता मतलब 7 दी पावर 1 ओवर 2 now what is 7 एड़ जा 56 दी पावर 1 ओवर 2 clear हो गया so तुसी एथे तक की चाट के आण दिया था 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 ता मी ठीक है so एथा था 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 फाइनल आंसर सी एथे तक किसे तरा दिवी कोई प्राव्लम होवे या कोई कोशन समझ ना लग गया होवे ता तुसी पुछ सागदिया thank you so much